नमस्कार दोस्तों, मैं advocate कपिल भाकर एक बार फिर से आपका अपने चैनल में स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे अमन बैंसला मर्डर केस के बारे में। जी हां दोस्तों, मैं इसको मर्डर मानता हूं क्योंकि ये सुसाइड का मैटर तो है ही नहीं। किसी व्यक्ति को इस तरीके से या इस हद तक परेशान करना कि वो व्यक्ति अपने आप को मारने के लिए मजबूर हो जाए तो उसको आप सुसाइड केस तो कह ही नहीं सकते, आप उसको मर्डर केस कहोगे। जो लोग नहीं जानते उनको मैं शॉर्ट में केस बता देता हूँ। एक 22-23 साल का लड़का था अमन बैंसला, एक हरियाणवी कलाकार सुमित गोस्वामी और उसकी गर्लफ्रेंड नेहा जिंदल, इन्होंने उस लड़के को पहले प्यार के जाल में फंसाया और उसको इस हद तक मजबूर किया, ब्लैकमेल किया, उससे पैसे की ठगी की और उसको इतना मेंटली टॉर्चर किया कि वो बेचारा सुसाइड करने पर मजबूर हो गया। सुसाइड करने से पहले उस लड़के ने अपने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो बनाकर पूरा हाल बयां किया कि उसने सुसाइड क्यों की या वो सुसाइड क्यों कर रहा है, उसको किस हद तक मेंटली इन्होंने टॉर्चर किया। और इस केस के बाद से ही Justice for Aman Baisla की demand बड़ी जोरों पे है, जो होनी भी ज़रूरी है। मैं advocate होने के नाते वो सेक्शन बताना चाहूँगा कि जो इस जस्टिस अमन बैंसला की जो इस केस की पैरवी कर रहे हैं वो सेक्शन का ध्यान रखें कि ये सभी धाराएँ उस सुमित गोस्वामी, उस नेहा जिंदल पर लगनी चाहिए। तो मैं आपको सबसे पहले धारा बताऊंगा 503, 504, 506 ipc की ये धाराएं हैं जिसके अंदर आपका ब्लैकमेलिंग, धमकी देना, आपकी रेपुटेशन को ख़राब करना, ये तीन धाराएं होती हैं जिसके अंदर किसी व्यक्ति को धमकी देकर, ब्लैकमेल कर कर उसको परेशान करना आता है। नेक्स्ट मैं धारा बताऊंगा जिसके अंदर होता है सेक्शन 306 ipc, जिसमें किसी व्यक्ति को इस तरीके से उकसाना कि वो अपने आप को आत्महत्या कर ले, वो सुसाइड करने पर मजबूर हो जाए। तो सेक्शन 306 ipc कहता है कि किसी को हत्या के लिए उकसाना, या वो अपनी हत्या कर रहा है या वो दूसरे की हत्या कर रहा है, तो वो एक क्राइम है। एंड नेक्स्ट मैं बताना चाहूँगा इसके अंदर जो धारा होनी चाहिए 120A criminal conspiracy, क्योंकि इन लोगों ने मिलकर, ये दो तीन लोगों ने मिलकर उस बेचारे लड़के को मजबूर कर दिया आत्महत्या के लिए, तो 120A भी इनके ऊपर लगनी चाहिए। और साथ ही साथ जो सबसे ज़रूरी धारा है इन लोगों पर लगनी चाहिए सेक्शन 302 ipc, जिसके अंदर आता है मर्डर। जी हाँ दोस्तों, इनके ऊपर मर्डर की धारा ज़रूर लगनी चाहिए क्योंकि ये साफ साफ दिख रहा है कि ये मर्डर है, ये कोई सुसाइड नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ मर्डर है। तो मैं उन भाइयों से अपील करना चाहूँगा जो इस केस की पैरवी कर रहे हैं, चार्ज शीट में ये सभी धाराएं होनी चाहिए। मैं दोबारा रिपीट कर दूं, 503, 504, 506, 306, 120 बी, 120 ए और 302 मर्डर। ये सभी धाराएं चार्जशीट में होनी चाहिए और इन सभी धाराओं के लिए जो सजा है, मैं इन शॉर्ट में अगर आपको सजा भी बताऊं तो मिनिमम 10 साल का कारावास और फाइन, और जिसको court एक्सटेंड कर सकता है लाइफ इम्प्रिजनमेंट तक। और मैं चाहूंगा इनको लाइफ इम्प्रिजनमेंट ही हो, क्योंकि एक बच्चे के साथ जो है वो बहुत बुरा हुआ, ये कल को किसी के बच्चे के साथ भी हो सकता है, तुम्हारे हमारे साथ भी हो सकता है। ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।